अगर किसी को पैसे कमाने के अवसर नहीं आ रहे तो उसका कहीं ना कहीं घर में नॉर्थ खराब है, क्योंकि मनी अपॉर्चुनिटीज की दिशा है। नॉर्थ ईस्ट खुला हुआ है, वो सबसे बेस्ट है, इस बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता। जैसे पैसे कमाने की अपॉर्चुनिटीज भर भर के आ रही है तो मैं बुत का दान करके कुछ उखाड़ नहीं लूंगा। ओवरनाइट सक्सेस नहीं होता कुछ Vastu में कि आज मैंने रेमेडी की, कल मेरा रिजल्ट आ गया।
आज की वीडियोस remedies से भरी हुई है। आज आपको पता लगेगा किस तरीके से आप पैसा कमा सकते हैं, किस तरीके से आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, अपनी health को improve कर सकते हैं, अपने रिलेशनशिप को improve कर सकते हैं। आज आपको जो remedies का खजाना मिलने वाला ना, वो बहुत अलग होने वाला है।
मेरा नाम है shreyansh joshi, मैं आता हूँ अहमदाबाद से। मैं पिछले आठ साल से Vastu के फील्ड में अच्छा काम कर रहा हूँ।
तो सबसे पहले मुझे बताओ ये remedies कैसे काम करती है?
Remedies साहिल जी, इसमें एक चीज़ है कि जितनी भी remedies है वो मैनमेड है। जैसे कैंसर एक रोग है, तो कैंसर जब फाइंड हुआ था तब उसकी कोई दवाई नहीं थी, बट फिर जो जो लोग थे, जो जितने भी साइंटिस्ट थे, उन्होंने आर एन डी करके उसकी दवा निकाली। वैसे ही जितनी भी remedies आज के टाइम में आप देख रहे हो रिगार्डिंग Vastu, मैं Astrology की बात नहीं करता, Astrology में बहुत डीप नॉलेज अलग अलग होती है remedies, बट इन Vastu जितनी भी remedies है that are man made. Vastu में जितनी भी remedies दी हुई है, जो मानसार है, मनुष्यालय चंद्रिका है, सम्रांगन सूत्रधार है या विश्वकर्मा प्रकाश है, कहीं पे भी रेमेडी का उल्लेख नहीं है। वहाँ पे खाली इतना दिया है राजा को ये यहाँ बनाना चाहिए, नहीं बना है तो क्या करना है ये नहीं दिया। तो सिंपल सा एक स्टेटमेंट दे दिया है that you have to make construction like this. Construction आपको कैसे करना है वो दे दिया, गलत कंस्ट्रक्शन के लिए क्या करना है ये नहीं दिया। तो जितनी भी अभी आप remedies देख रहे हो वो सारी उसके एलिमेंट के ऊपर से, जैसे नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट है, नॉर्थ है, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट है, ये जल तत्व की दिशाएं है। तो जल तत्व का हमको मेटल पता है, जल तत्व का हमको रंग पता है, जल तत्व का हमको शेप पता है, तो ये सारी चीज़ें पता है उस हिसाब से। बाकी आप जो remedies की बात कर रहे हो तो remedies है, बट वो किस चीज़ की है, तो भूमि की शुद्धि करने के लिए। जैसे रत्नाध्याय हो गया, जिसमें रत्न से हम भूमि की शुद्धि करते हैं।
मतलब रत्न जमीन में डाले जाते,
हाँ, रत्न जमीन में डाले जाते हैं। फिर होता है धातु अध्याय। धातु अध्याय में अगेन जो धातु यानी मेटल, मेटल से हम सब सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद आता है गर्भ विन्यास विधि, जो बहुत ही आज के टाइम पे बहुत ही महंगी पड़ती है, बट लोग हैं जो वो करा रहे हैं और वैदिक परंपरा से ये चीज़ होती है।
होता क्या इसमें?
गर्भ विन्यास विधि में रत्नाध्याय प्लस धातु अध्याय प्लस जो ब्रह्मस्थान होता है उसमें एक नाभि होती है, उसके डायमेंशंस दिए हुए हैं विश्वकर्मा प्रकाश में। वो डायमेंशंस के हिसाब से वो शंकु और नाभि बना के हमको ज़मीन में आ, उसको प्रस्थापना करनी होती है, तो वैसे होता है। उसके बाद आता है जो हमने गलत कंस्ट्रक्शन की बात की, तो जितने भी हम ये स्टिकर्स देख रहे हैं कि ग्रीन कलर का स्टिकर कर दिया या हमने एसएस की पट्टी लगा दी, तो ये सारी मैन मेड है। हाँ, इससे रिजल्ट मिलता है, बट कितने कि एक छोटा बच्चा रो रहा है, हमने उसको चॉकलेट दे दी, ठीक है, वो चॉकलेट लेके तब तो शांत हो गया, अभी फिर उसका दिमाग कब बिगड़ेगा और वो फिर से कब रोएगा ये हम गारंटी नहीं ले सकते। तो जितनी भी remedies है, इसके अलावा आपको ये भी पता है कि नॉर्थ का जो ग्रह है वो बुध है, तो आप बुध की रेमेडी करो तो भी वो आपके घर के नॉर्थ को ठीक रखेगा, तो वैसे भी हम कर सकते हैं।
अगर आप अपने घर का vastu करना चाहते हैं या Numerology से जानना चाहते हैं अपने बारे में, कैसा रहेगा आपका आने वाला साल, कैसा रहेगा आपका करंट ईयर, तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. थोड़ा इसको डिटेल में एक्सप्लेन करो कि कौन सा जोन का कौन सा ग्रह है और उसको कैसे सही कर सकते हैं।
सबसे पहले नॉर्थ, तो नॉर्थ का ग्रह है बुध। अगर किसी को पैसे कमाने के अवसर नहीं आ रहे तो उसका कहीं ना कहीं घर में नॉर्थ खराब है, क्योंकि मनी अपॉर्चुनिटीज की दिशा है। तो अगर वो कुछ भी नहीं कर सकता तो बुध का दान दे। बुध का दान यानी मूंग, हरे मूंग जो आते हैं, वो जो पूरे हरे मूंग है उसका अगर वो दान दे तो भी उसका नॉर्थ कहीं ना कहीं ठीक रहेगा। मे बी उसके एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट में कहीं पे भी है, दान से कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप अगर चंद्र की कोई रेमेडी करते हो, जैसे हमने पहले भी बात की, तो अगर चंद्र वीक है और चंद्र कोई रेमेडी करते हो तो वो आपको और तकलीफें देगा। बट दान में क्या है कि दान में ऐसा कुछ नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो वो बुध आपका स्ट्रॉन्ग करने के लिए, बुध यानी नॉर्थ दिशा आपकी स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको हरे मूंग का दान करना है। तो पैसे जो नए कस्टमर्स नहीं आ रहे, जैसे मैं एक बिजनेसमैन हूँ तो मेरे लिए नए कस्टमर्स आने बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई जॉब है उसको प्रमोशन नहीं मिल रहा, ठीक है, तो उसके लिए वो बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो गई। तो प्रमोशन नहीं आ रहा तो भी उसका घर का नॉर्थ खराब है। नॉर्थ खराब कैसे होता है? वहाँ पे अगर आपने एंटी एलिमेंटल एक्टिविटी कर दी, जैसे लाल कलर कर दिया, ठीक है, या किचन बना दिया या टॉयलेट बना दिया, तो ये एंटी चीज़ें हो गई, तो वो नॉर्थ खराब करेगा। तो वह ऐसी जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है उसके लिए आपको नॉर्थ को ठीक करना है। श्री कृष्ण ने भगवत गीता में बोला है, ठीक है, चार चीज करने से आपके सारे कर्म ठीक हो सकते हैं। जप यानी भगवान का नाम, तप यानी उपवास फास्टिंग, दान और यज्ञ। बाकी तीन चीजें बहुत ही मुश्किल है आज के ज़माने में करने, क्योंकि हर रोज करना है। एक दान ही है जो सबसे सिंपल है, तो आप दान करो। आगे आते हैं नेक्स्ट जोन में। नेक्स्ट दिशा है हमारी नॉर्थ ईस्ट यानी ईशान कोण, ईश्वर का स्थान यानी ईशान, सिंपल है। जहाँ पे शिव का स्थान है वो ईशान है। अब भारत की नॉर्थ ईस्ट में देखोगे तो शिव जी वहीं पे विराजमान है, कैलाश मानसरोवर।
राइट। तो ईश्वर का स्थान, तो वहाँ पे जो ग्रह है that is Jupiter. North east अगर आपका खराब है तो आपको विजन अच्छे नहीं आएंगे। आपको आज के बाद आपने कई लोग देखे होंगे कि जैसे आ, आ, कल क्या कर रहा है तो उसको नहीं पता होगा, तो कहीं ना कहीं उसका नॉर्थ ईस्ट खराब है। नॉर्थ ईस्ट जिसका अच्छा होता है वो दस साल प्लान करता है, पाँच साल प्लान करता है। अगर नॉर्थ ईस्ट खराब है तो विजन नहीं आएगा, क्लैरिटी नहीं आएगी, उसका दिमाग सही तरह से वो उपयोग नहीं कर पाएगा। तो नॉर्थ ईस्ट जिसका खराब है तो वहाँ पे गुरु का दान दिया गया है। तो गुरु के दान में आप क्या क्या दे सकते हो? हल्दी दे सकते हो, जितनी भी पीली वस्तुएं हैं ये सारी चीज़ें देख सकते हो। नेक्स्ट आता है ईस्ट। ईस्ट में जो देवता है वो है सूर्य, ठीक है, और ईस्ट का काम है सोशल कनेक्शंस का। तो जितने भी सोशल मीडिया या डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स आपके कर रहे हैं, जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं, उन सबको अपना ईस्ट ठीक कर रखना है, तो ही ये कला उनको वो सीख पाएंगे। कला सीख जाना और खाली कोर्स का पैसा देना दोनों में फ़र्क है। कोर्स मैंने भी पचास सौ साइन कर दिए पर आज तक देखने का टाइम नहीं मिला। तो कला सीखने के लिए उनको ईस्ट चाहिए। ईस्ट में है सूर्य। सूर्य का दान क्या होता है? गेहूं। तो अगर किसी को अपने सोशल कनेक्शंस improve करने हैं, अच्छे ग्रुप में घूमना है, अच्छे लोगों से नेटवर्किंग करनी है, तो उसको कहीं ना कहीं ईस्ट ठीक रखना है। तो गेहूं का दान करके वो सूर्य को प्रसन्न करके वो ईस्ट की दिशा जो उसके प्रॉब्लम्स है उससे वो बच सकता है। आगे जाता है साउथ ईस्ट। साउथ ईस्ट में है शुक्र। साउथ ईस्ट सीधा रिलेटेड है हमारा पैसों से। कैश लिक्विडिटी देखी जाती है साउथ ईस्ट से। साउथ ईस्ट को अग्नि भी बोलते हैं, राइट। तो हमारे शास्त्रों में लिखा गया है कि किनसे क्या मांगना है। आरोग्यम भास्करम इच्छित, आरोग्य चाहिए तो किससे पास जाना है? भास्कर यानी कि सूर्यदेव के पास। ज्ञान इच्छे तो शंकरम, ज्ञान चाहिए तो शंकर के पास। विद्या इच्छे तो सरस्वतीम, विद्या सरस्वती के पास। श्रीयम इच्छे तो हुतासन, श्री यानी अच्छी लक्ष्मी, अच्छी लक्ष्मी चाहिए तो हुतासन नामक अग्नि है उनके पास जाना है। हुतासन नामक अग्नि जो है वो विष्णु भगवान का ही अवतार है। जैसे अलग अलग अग्नि होती है, पेट के अंदर होती है जठराग्नि, जो जंगल जलते हैं वो होती है दावानल अग्नि, हनुमान जी ने पूंछ से जो लंका जलाई थी वो होती है वडवानल अग्नि। वैसे ही हुतासन नामक अग्नि है जो हमको श्री देती है। तो ये श्रीमद् भागवत में क्लियर कट लिखा हुआ है। तो हुतासन नामक अग्नि के पास हमको पैसा, हम सबकॉन्शियसली हमने पैसों को और अग्नि को कब से जोड़ा हुआ ही है। हम क्या बोलते हैं, क्यों पैसे की गर्मी चढ़ गई, क्यों ऐसा नहीं बोलते ठंडी चढ़ गई, जेब गर्म हो गई, हम क्या बोलते हैं। पैसों पैसा सीधा रिलेटेड है हमारे साउथ ईस्ट से। आपने कई लोग देखे होंगे कि आप उनसे वो आया होगा B M W seven series में या मेबैक एस क्लास में, बोलो यार एक काम करते हैं, इसको पाँच हज़ार दे दें, बोले अब भी नहीं है, मैं करवाता हूँ, ऑफिस में फ़ोन करता हूँ, गूगल पे करवा दूंगा, तो कैश लिक्विडिटी नहीं होती। तो साउथ ईस्ट से अग्नि देखी आ, पैसा देखा जाता है। ऐसे जितने भी लोग हैं जिनके पास कैश लिक्विडिटी की कमी है, हाँ प्रॉपर्टीज है, सोना पड़ा हुआ है, बट कैश लिक्विडिटी नहीं है, तो वो साउथ ईस्ट से देखी जाती है। तो साउथ ईस्ट में अगर टॉयलेट है, ब्लू कलर है, ब्लैक कलर है, तो ये कैश लिक्विडिटी को आपका खराब करेगा। इसके बहुत सारे इल इफेक्ट्स अलग भी है, बट अभी हम मेन इसका इल इफेक्ट पकड़ते हैं। वहाँ पे है ग्रह शुक्र, तो शुक्र का दान है दही। तो जिसके भी घर में साउथ ईस्ट में टॉयलेट है और वो कुछ भी नहीं कर सकता, या तो वो रेंटेड मकान में रह रहा है, मकान मालिक बोले मैं vastu नहीं मानता, हम समझाने नहीं जा सकते मकान मालिक को कि भाई ये ऐसा ऐसा है, ये शास्त्र है, ऐसे ऐसे होता है, तो उसको वो खाली दही का दान हर रोज करे तो भी उसका शुक्र ठीक होगा, which in return south east उसके घर का balance करेगा। आगे आते हैं साउथ की तरफ। साउथ में है मंगलदेव, रिलैक्सेशन की जगह है, फेम की जगह है, यश, मान, कीर्ति, ये सारी चीज़ साउथ देती है। उसके साथ साथ साउथ आपको इतना पावरफुल बनाता है कि आप देखोगे कि साउथ में जो बंदा भी सोता है वो एक राजा के जैसा होता है। हमारे में बोला गया है विश्वकर्मा प्रकाश में, दक्षिणे शयनम तथा नैऋत्यम सुतिका गेहम प्लस दिया है दक्षिणे शयनम तथा, यानी कि आप अपना कमरा साउथ वेस्ट या तो साउथ में बना सकते हैं, तो ये राजा के लिए सबसे अच्छा है। तो साउथ में ग्रह है मंगल, तो आप मसूर की दाल का अगर दान करो तो आपका मंगल ठीक रहेगा, विच इन रिटर्न साउथ आपका ठीक करेगा। आ, आपके दर्शकों को सब पता ही है कि कौन से कौन सा जो जोन है या कौन सी दिशा से क्या देखा जाता है, ठीक है। और उसका इल इफेक्ट्स वही है कि एंटी एलिमेंटल एक्टिविटी कर दी आपने या फिर वहाँ पे टॉयलेट बना दिया, तो साउथ में अगर टॉयलेट आया तो ये चीज़ होगी, आप मसूर का दाल का दान करिए तो वो आपका साउथ ठीक रखेगा। आगे चलते हैं साउथ वेस्ट की तरफ। साउथ वेस्ट की तरफ आता है राहु। राहु यानी आपका इल्यूजन, राहु यानी सोच नहीं सकते वैसा पैसा। आप एक रुपया कमाने निकले हो, सौ कमा के आ रहे हो, तो वो राहु देव है। और आज की जो ज़माना है that is also of Rahu, Rahu का प्रभुत्व है। आज के जो कलयुग में, अभी हम कलयुग में प्रथम चरण है जो हम बोलते हैं नाम हमारा संस्कृत में, तो उसमें आता है कड़ी युगे प्रथम चरण है, यानी ये फर्स्ट चरण है। भविष्य मालिका सही है, मैं भविष्य मालिका गलत ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, बट भविष्य मालिका में इतना दिया है कि शनि की ये पोजीशन होगी तब अर्थ में ये सारी चीजें होगी। बट श्रीमद् भागवत यहाँ पे डिफर करता है। श्रीमद् भागवत बोलता है कि शनि की ऐसी पोजीशन फिर से भी आने वाली है। तो अभी जो उसकी ड्यूरेशन है चार लाख अट्ठाईस हजार साल, उसमें अभी हम फर्स्ट चरण में, क्योंकि हम लोग अभी भी स्पिरिचुअल बातें करते हैं, फ़ोन करते हैं तो राधे राधे एक दूसरे को बोलते हैं, तो ये तो कलयुग, घोर कलयुग नहीं है, ठीक है, घोर कलयुग अभी आने को है। तो साउथ वेस्ट राहु है, ठीक है, अगर साउथ वेस्ट में, साउथ वेस्ट आपका रिलेशनशिप का जोन है, स्टेबिलिटी का जोन है। साउथ वेस्ट अगर किसी का खराब है या कटा हुआ है या बड़ा हुआ है तो वैसे पर्सन की रिलेशनशिप बिगड़ी हुई होंगी, या फिर वो अलग अलग जॉब्स करता रहेगा या अलग अलग धंधे खोल के बैठेगा। आपने कई लोग देखे होंगे कि आज फ़ोन किया तो बोले मैं एक्सिस बैंक में हूँ, चार महीने उसने आपका अकाउंट खोल दिया एक्सिस बैंक में, चार पाँच महीने हो गए, आपको कुछ याद आया कि यार ये एक्सिस में ऐसा करना है, उसको फ़ोन किया, अरे वो तो मैंने छोड़ दिया, अभी तो मैं यस बैंक में आ गया। तो जो स्टेबिलिटी नहीं है वो साउथ वेस्ट से देखी जाती है। तो साउथ वेस्ट में राहु है, राहु के लिए आपको दान करना है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती का दस रुपये का पैकेट कोई भी ब्रांड का आता है, वो लेके हर रोज़ किसी को दान करो, तो वो इन टर्न आपका राहु ठीक रखेगा या बैलेंस रखेगा। वो ये जितनी भी remedies है वो आप एक समझ लो कि एक खड्डा है जहाँ पे आपको बिल्डिंग बनानी है, तो ये जितनी भी remedies है ये खड्डा भर देगी, उसके ऊपर बिल्डिंग नहीं बनेगी इससे। बट जो इसके इल इफेक्ट्स आते हैं वो रुक जाएंगे। साउथ वेस्ट किसी का बहुत ही अच्छा है तो उसकी लाइफ में पूरी स्टेबिलिटी रहेगी, जिसको बोलते हैं ना आजकल एक टर्म निकला है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, तो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस रहेगी साउथ वेस्ट अगर जिसका पूरा बैलेंस्ड है। तो यहाँ पे क्या है कि जो स्टेबिलिटी नहीं है वो स्टेबिलिटी ला के देगा, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस नहीं देने वाला। तो ये दर्शकों के लिए एक समझने की बात है कि ओवरनाइट सक्सेस नहीं होता कुछ Vastu में, कि आज मैंने रेमेडी की कल मेरा रिजल्ट आ गया, ये नहीं होता। ये होता है तो भी वो बाय फ्लूक होता है। उसके बाद आते हैं हम वेस्ट में, शनिदेव है। शनिदेव यानी काले उड़द, जो होल उड़द आती है वो दान करना है। वेस्ट हमारी अगेन गेन्स एंड प्रॉफिट की दिशा है। हमारा जितना भी पैसों का एम्पलीफिकेशन है वो वेस्ट से देखा जाता है। मैंने अच्छे खासे पैसे कमा लिए, आपने अच्छे खासे कमा लिए, उसके बाद अगर वो पैसे को बढ़ाना है तो वो वेस्ट के पास वो ताकत है, दूसरे किसी दिशा के पास वो ताकत नहीं है कि वो पैसे आपको एम्पलीफाई दस गुना, बीस गुना, पचास गुना, फिफ्टी एक्स करके दे। तो अगर किसी का वेस्ट में टॉयलेट आ रहा है या कोई भी Vastu दोष है और कोई भी, तो उसको जो पैसा मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। जैसा मैंने सोचा था कि मैंने सौ रुपये में ये घड़ी ली और मैं इसको दो सौ में बेचूंगा, बट मेरा वेस्ट ख़राब है घर में, तो क्या होगा कि ये मेरी घड़ी इन्वेंटर में पड़ी रहेगी, मेरा पैसा ब्लॉक है, सौ रुपये तो मैंने लगा दिए इसको ख़रीदने में, और अल्टीमेटली मेरे को वो कोई बंदा डेढ़ साल या दो साल के बाद आया, उसको वो बोलेगा ये घड़ी दे दो ना मेरे को, मैं एक सौ दस दूंगा। तो बोले हाँ ले जाना, मेरा तो सौ रुपये ब्लॉक है। तो वो जो मुनाफा आपको होना था वो नहीं होने दिया। तो ये दिशा वेस्ट का काम है। तो वेस्ट के लिए शनिदेव का उपचार करिए, उड़द की जो होल उड़द आता है उसका दान करके। लास्ट आते हैं नॉर्थ वेस्ट के ऊपर। नॉर्थ वेस्ट यानी चंद्रदेव। मन कहाँ है हमारा? मन हमेशा चंद्र से देखा जाता है। आपकी कुंडली में जहाँ पे भी चंद्रमा की प्लेसमेंट है आपका मन वहीं पे रहेगा। जैसे फर्स्ट हाउस में है तो आपका खुद के एक्सप्लोरेशन में रहेगा, फिफ्थ में है बच्चों में रहेगा, सेवेंथ में है स्पाउस के ऊपर रहेगा, टेंथ में है काम की जगह पे मन रहेगा, ट्वेल्थ में घर में घुसोगे सीधे बेडरूम में चले जाओगे। तो मन आपका चंद्रमा है। नॉर्थ वेस्ट में अगर कुछ भी दिक्कत है तो आपको जो सपोर्ट सिस्टम है वो फेल हो जाएगी। पांडव और कौरव महाभारत में दोनों थे। कौरवों के पास ज़्यादा बल था पांडवों से, बट पांडवों के पास एक यूनिफाइड एक एक सपोर्ट सिस्टम था कृष्ण, ठीक है, और उनका गोल एक था। कौरवों में क्या था, कौरव क्यों हारे? उनका एक स्पेसिफिक गोल नहीं था, वो भीष्म और कर्ण की नहीं बनती थी, ठीक है। जब भी दुर्योधन आता है तो बोलता है कि यार अभी कर्ण आप रहने दो, भीष्म लड़ रहे हैं उनको लड़ने दो, वो लड़ के थक जाए या आपकी ज़रूरत पड़ेगी तब हम उनको बोलेंगे। वहाँ पे लॉयल्टी है, कर्ण को ये दिखाना है हाँ भाई मैं तेरे साथ में, इसलिए वो साथ में है। भीष्म को भी पांडव सही लगते थे बट वो थ्रोन के प्रति लॉयल थे, तो इसलिए वो कौरव के साइड से लड़े। गुरु द्रोण बोल रहे थे मेरी सैलरी हस्तिनापुर से आ रही है तो मुझे उसके प्रति वफादार रहना है, इसलिए मैं यहाँ से लड़ रहा हूँ। तो एक यूनिफाइड नहीं था, एक सपोर्ट सिस्टम नहीं था, बस खाली दिखाने के लिए सब लोग थे कौरव के साइड पे। तो वो सपोर्ट सिस्टम हमारी नॉर्थ वेस्ट है। तो नॉर्थ वेस्ट को ठीक करना है तो चंद्र का दान करना है। चंद्र के दान में अगर आपसे हो पाए तो अपनी माता जी को आप चार सोमवार तक आप मिनिमम में मिनिमम दस ग्राम चांदी लेके उनको हर सोमवार को आप माता जी को दो, उनको नतमस्तक होके। तो ये चंद्र का उपाय हो गया। तो मोस्टली ये सारी remedies जो हाउस होल्ड आइटम्स है उसी से हो जाएगी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब, और अगर आप चाहें तो हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर हम इन वीडियोस के क्लिप वर्जन डालते हैं, जहां पर आप पाँच छः मिनट के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे एक सवाल है, मेरे पास दो तीन सवाल है। एक तो कि मैं अगर किसी चीज़ को डोनेट करता हूँ और वो मेरा प्लेनेट स्ट्रॉन्ग है, तो क्या उसकी वजह से मेरा स्ट्रॉन्ग प्लेनेट वीक हो जाएगा?
आपको ये remedies कब करनी है?
हाँ।
हाँ, कब करनी है? जैसे मैंने बो, बोला कि सपोर्ट सिस्टम आपकी वीक है तो ही आपको रेमेडी करनी है, क्योंकि अभी मुझे यहाँ बैठ के नहीं पता कि आपकी कौन सा प्लानेट सही है कौन सा प्लानेट गलत है। हर एक की कुंडली में पांच प्लानेट्स ऐसे होते हैं, पैसा हर एक ग्रह देता है। पांच प्लानेट्स ऐसे होते हैं जो उसके सपोर्ट में होते हैं और चार ऐसे होते हैं जो उसको नीचे खींच रहे होते हैं। तो अगर वो पांच प्लानेट जो सपोर्ट में है, ठीक है, कहीं में छः भी होते हैं, ये एक यूनिफाइड एवरेज निकाला हुआ है। हमने बहुत सारे बर्थ चार्ट्स पढ़े आज तक। वैसे मैं एस्ट्रोलॉजर नहीं हूँ, <laughs> मैं vastu consultant हूँ, बट फिर भी जितने भी क्लाइंट्स हैं उन सबके हमने हम देखते ही है फॉर एस्ट्रो vastu पर्पस। हाँ, ये एक एवरेज है कि पांच ग्रह अच्छे होते हैं, अच्छे या न्यूट्रल होते हैं, और चार ग्रह या तीन ग्रह ऐसे होते हैं जो उसको नीचे खींचते हैं। तो ये अगर दिक्कत आ रही है आपको तो ही ये रेमेडी करनी है। जैसे पैसे कमाने की अपॉर्चुनिटीज भर भर के आ रही है तो मैं बुद्ध का दान करके कुछ उखाड़ नहीं लूंगा, वो मुझे नहीं करना है, ठीक है। विजन्स मेरे अच्छे हैं, मेरा प्लान्ड है, पाँच साल प्लान्ड है, तो मुझे नॉर्थ ईस्ट की रेमेडी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो गुरु ऑलरेडी आपका स्ट्रॉन्ग कहीं पे बैठा है या स्वगृही या उच्च का बैठा है जो आपको सपोर्ट कर रहा है, तो उसको और सपोर्ट देके कुछ काम नहीं है। तो ये जो जोन के एट्रीब्यूट्स है या दिशा की जो नीति नियम है या दिशा के एट्रीब्यूट्स को आपको समझ के ही ये remedies करनी है।
ठीक है, दूसरा क्वेश्चन ये है, क्वांटिटी कितनी देनी है?
क्वांटिटी मिनिमम हंड्रेड ग्राम्स, फिर यथाशक्ति आपकी मिनिमम हंड्रेड ग्राम्स। हम लोग क्या करते हैं, मैं सिंपल सा बताता हूँ, मैं खुद क्या करता हूँ, मैं एक प्रोविजन वाले के पास जाता हूँ, उसको बोलता हूँ forty three days, forty three days आपको मिनिमम करना है, उसके बाद आपको अगर ठीक लगे तो आप कंटिन्यू कर सकते हो फॉर फोर्टी थ्री वीक्स, but कोई भी दान आपको फोर्टी थ्री वीक्स से एक्सटेंड नहीं करना है। मैं बोलता हूँ सौ सौ ग्राम के फोर्टी थ्री पैकेट्स बना ले, मेरी जो गाड़ी है उसकी डिक्की में मैं डाल देता हूँ, और सुबह ही मैंने मेरे सिक्योरिटी वाले को बोला हुआ है, मैं तो ऊपर दस रुपये भी देता हूँ तो कि भाई मैं उतरूँ ना तो तू मेरे को बता देना कि सर ये सर खाली इतना बोल देना तो मैं समझ जाऊँगा। मैं वो एक पैकेट निकालता हूँ, ऊपर दस रुपये डालता हूँ, उसको दे देता हूँ, तो ब्रेक नहीं होता कभी भी। तो ऐसे ही करो, प्रोविजन स्टोर वाले को बोलो फोर्टी थ्री पैकेट्स बना के साथ में ही रख लो, तो वो हर रोज़ हो जाएगा।
ठीक है, समझ गया। तो अभी जैसे स्ट्रॉन्ग और वीक की बात करके चले, इस ऑफिस की बात करके चलूँ तो मेरे साउथ साउथ वेस्ट की एंट्री है, घर की भी है, बट मुझे उतना नेगेटिव नहीं बढ़ रहा है।
वो टेन्योर के ऊपर जाता है। साउथ वेस्ट, बहुत सारी मेरी वीडियोस में लोगों ने देखा भी होगा और मैं फिर से बताता हूँ, साउथ वेस्ट हमेशा सेवन के मल्टीपल्स में, साउथ वेस्ट या नॉर्थ ईस्ट, ये दो दो एक्सिस सबसे खतरनाक एक्सिस है, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट, साउथ वेस्ट की एंट्रेंस, ये दोनों सात साल के एक्सिस पे काम करती है। सात साल होंगे, आई गेस नहीं हुए क्योंकि हम अच्छे तरह से यहाँ पे मिले हैं इतने, तो सात साल नहीं हुए। सात साल होंगे उसके बाद आपको समझ आएगा कि राहु ब्रह्म है, साउथ वेस्ट या साउथ साउथ वेस्ट यानी राहु की दिशा है। उसके साथ साथ एक और चीज़ है कि आपका जो काम है, एक तो आपका नॉर्थ ईस्ट पूरा खुला है तो वो वैदिक vastu के हिसाब से नंबर वन पे आता है कि जिस भी प्रॉपर्टी का नॉर्थ और ईस्ट खुला हुआ है उसको आधे vastu दोष तो ऐसे ही नहीं लगते, क्योंकि आधी शक्ति वहाँ पे मौजूद है। दूसरी चीज़, आपका जो काम है, डिजिटल मार्केटिंग ले लो या फिर आपका यूट्यूब मार्केटिंग ले लो या एजुकेशन का ले लो, डिजिटल से रिलेटेड है, सोशल मीडिया से रिलेटेड, तो गंधर्व करके एक पद है जो आता है एस सेवन में। गंधर्व यानी जो राजा, जो राज का राजाओं का दरबार लगता था वहाँ पे, वो है मास्टर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स। चाहे आप यूट्यूबर हो, चाहे आप
सिंगर हो, एक्टर
सिंगर हो, एक्टर हो, टीचर, पेंटर हो, स्कल्प्टर हो, ठीक है, वो सारे परफॉर्मिंग आर्ट्स है, ठीक है। परफॉर्मिंग आर्ट्स वाले को कभी भी साउथ और साउथ वेस्ट में टॉयलेट नहीं बनाना है, क्योंकि वो गंधर्व के पद, दो पद आते हैं, ठीक है, एक में बना सकते हैं, शोष में बना सकते हैं, गंधर्व में नहीं बनाना है। कोई भी एक्टर हो, आपके पास अगर आ रहा है उसके साउथ साउथ वेस्ट में, तो उसका एक्टिंग करियर डब्बा हो जाएगा। आप बोलोगे यार मैंने तो vastu के हिसाब से किया था, बट देव समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे हम एक ऑर्गेनाइजेशन है, वैसे जो हमारे 45 देवी देवता है जिसका ऑर्गेनाइजेशन का नाम है vastu पुरुष मंडल, 45 देवताज है, उसमें मेन है ब्रह्मा जी, वो है हमारे चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर। उसके बाद उनके सीईओ, सीएक्सओ, सीटीओ है, ठीक है, अर्यमा, विवस्वान वगैरह। उसके बाद आते हैं वीपी उनके, ठीक है, सविता, सवितुर हो गए, वो सारे वीपी है, वाइस प्रेसिडेंट है। उसके नीचे आते हैं बत्तीस एम्प्लॉय, ठीक है। बत्तीस एम्प्लॉय का के आर ए फिक्स है कि भाई Varun ED C B I vigilance department या उस टाइम पे जो था वो, आज के ज़माने में उसको हम ईडी सीबीआई विजिलेंस बोल सकते हैं। विजिलेंस डिपार्टमेंट का काम आपका है, पूषा तो पैसे रिकवर करने का काम आपका है। वैसे ही बत्तीस देवता के के आर ए फिक्स्ड है, वो आपको चाहिए तो मैं आपको फोटो दे दूंगा, आप लगा सकते हो।
ठीक।
तो हर एक के जैसे ही एस सेवन मैंने गंधर्व बोला तो उसका काम है उस्ताद, मेस्ट्रो, ठीक है। तो किसी भी चीज़ में महारत हासिल करनी है परफॉर्मिंग आर्ट्स में, तो आपको गंधर्व का साथ चाहिए। तो गंधर्व अगर ओके रहेगा तो आपका काम चलने ही वाला है। और शायद से मैंने अभी ग्रेड देखा नहीं है आपका, शायद से गंधर्व के पद में है, हाँ गंधर्व का एंट्री है, तो ये काम चलने ही वाला है।
गंधर्व एंट्री है, ठीक है, अब समझ में आया मेरे को पूरा पूरा गेम ना।
तो वो पूरा देवता बेस्ड ही है। ये S six, S seven, N one, N two, ये नॉर्मल लेमेंस लैंग्वेज में लोगों को समझ आए। हम लोग आर्किटेक्ट से बात करते हैं, उसको क्या लेना देना देवता का। मैं इतना बोलता हूँ आर्किटेक्ट को, एन फाइव में दरवाज़ा मत करना, एन फोर में लगा देना, तो वो समझ जाता है। अभी मैं उसको वहाँ पे देवता का नाम लिख के दूँ कि भाई तू कुबेर, कुबेर में मत करना, बल्लाट में करना, ये ये नहीं समझ आता लोगों को।
तो जैसे भी आपने पहले बोला था शिवजी बैठे हैं हमारे नॉर्थ ईस्ट के अंदर, तो क्या इंडिया का भी vastu है अपना?
हाँ जी बिल्कुल। तो मैं इंडिया के vastu के बारे में बताता हूँ आपको थोड़ा सा। वैदिक vastu के हिसाब से या कोई भी vastu के हिसाब से नॉर्थ ईस्ट हमेशा नीचा होना चाहिए। रामायण में भी इसके उल्लेख है, वो भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप अपने व्यूअर्स के लिए बता सकते हैं कि राम जी भी जब अपना वनवास में रुकने की जगह ढूंढ रहे थे तब पूरा एक बहुत ही अच्छा सुंदर उल्लेख दिया है, हे लक्ष्मण ये जगह हमारे लिए अच्छी है, ईशान कोण में यहाँ पे पानी बह रहा है, ये ढलान ईशान की ओर है, तो ये पूरा उल्लेख दिया हुआ है, बहुत अच्छा। तो वो वो एक स्टेम भी है वाल्मीकि जी की तरफ से कि vastu जैसी कुछ चीज़ है, क्योंकि इतने सालों से है, आज भी है, कल भी रहेगा, रेलेवेंस उसका कल भी था, आज भी है। तो ये कुछ चीज़ है, ऐसा कुछ हवा नहीं है कि आज कल आया और परसों चला गया, ठीक है। बीच में थोड़ा टाइम ऐसा गुजरा था कि जहाँ पे vastu के हिसाब से लोग करवाते थे, फिर भी vastu consultant भी दुखी था और जो करा रहा था वो भी दुखी था, क्योंकि वहाँ पे एक्यूरेसी नहीं थी, एफिशिएंसी नहीं थी। आज के जो हमारे पास टूल्स है उससे वो एफिशिएंसी है। तो कमिंग बैक टू टॉपिक, तो ईशान नीचा होना चाहिए, बट ईशान में हमारे है कैलाश मानसरोवर। तो मैंने जो बोला कि आज से जो हम हम नहीं बोलते यार सिंगापुर हमारे बाद बना, बहुत सारे देश है जो हमारे बाद आज़ाद हुए या बहुत बाद बने, दुबई है जैसे, तो हमारे बाद बने फिर भी इतना ग्रोथ, ठीक है। आज एक दिरहम का प्राइस है पच्चीस रुपये। तो वैसे ही हमारे जो south south east south east हमने पहले भी बताया कि पैसों की दिशा है। साउथ ईस्ट में हमारा पानी है जहाँ पे अग्नि होनी चाहिए। हमारा जो 140 करोड़ की जो यूथ की 140 करोड़ भारतीयों की जो ताकत है वो कहीं ना कहीं North-East में जो कैलाश मानसरोवर के पर्वत आ रहे हैं, प्योर North-East हो रहा है अभी। अखंड भारत होगा तो वो वापस से सेंटर चेंज होके वो हमारा North-East से निकल जाएगा। फिर मैंने बोला वेस्ट, एक और पॉइंट है मैं दर्शकों के लिए बता दूं, इन्वेस्ट हमेशा वेस्ट, वेस्ट साउथ वेस्ट और साउथ वेस्ट में करिए।
कंट्री या स्टेट
ऑफ स्टेट ऑफ सिटी, आप कहीं पे भी देख लो, पूरे वर्ल्ड में कोई सा भी सिटी उठा के देख लो, वेस्ट में आपको पैसा मिलेगा ही मिलेगा। ये हर एक पॉडकास्ट में मैं बोलता हूँ, इसमें भी बोल रहा हूँ कि वेस्ट, इंडिया का वेस्ट गुजरात, ठीक है, साउथ वेस्ट या वेस्ट वेस्ट साउथ वेस्ट में आ रहा है बॉम्बे, ठीक है। नॉर्थ मनी अपॉर्चुनिटी है, ये पैसा खड़ा यहाँ से होता है। अल्टीमेटली जो बिलियनर्स बन रहे हैं वो बेंगलोर और वो पूरे जो पट्टा है गुजरात से लेके गुजरात, बॉम्बे, बेंगलोर वो वाला, तो वहीं पे जा रहा है, राइट। तो इन्वेस्ट ऐसी जगह करो। कंट्री का vastu में हमारा एक तो मेन कोई एयरपोर्ट हम एंट्री पॉइंट नहीं मान सकते। जब रामायण का रामायण की बात है, क्यों हमारे पास इतना पैसा था पहले कि मुगल आके लूट के गए, ठीक है, ब्रिटिशर्स आके लूट के गए, फिर भी अभी इतना कम नहीं हुआ है। जो राम सेतु बनाया राम जी ने, वो एस थ्री की एंट्री खोली उन्होंने, हमारे लिए वो एस थ्री थी। वो आपको वो ग्रेड दिखा दूंगा मैं, आप लगा सकते हो। तो हमारे लिए वो एस थ्री की एंट्री थी, और जो श्रीलंका है उसके लिए वो डब्ल्यू एन डब्ल्यू की एंट्री यानी डिप्रेशन की एंट्री बनी, तब जाके लंका का नाश हुआ। बट हमारे लिए वो एस थ्री की एंट्री थी, वो एस थ्री की एंट्री खुली, उसके बाद ही पूरी गेम बदलना शुरू हो गई हमारी।
तो जैसे कहते हैं कि जो सेंटर पॉइंट होता है वो अच्छा नहीं होता, वहाँ से एनर्जी निकलती है। तो जो इंडिया का सेंटर पॉइंट होगा वो खराब होगा हमेशा।
इंडिया के सेंटर के पॉइंट के पास ही अभी अभी थोड़ा चेंज हुआ है, बाकी सेंटर के पॉइंट में आ, हमारा मध्य प्रदेश का ये ज्योतिर्लिंग आता है, तो वो सेंटर तो हमारा ठीक ही है। बट एक चीज़ होती है कि जितने भी तीर्थ हैं हमारे, तीर्थ किसको बोलते हैं सबसे पहले तो, तो जो भी देवालय है हमारे, उसके साथ अगर पानी है तो ही वो तीर्थ होते हैं। सेंटर पॉइंट यानी नाभि ऊर्जा होती है साहिल जी, तो नाभि नाभि से ही पूरा विस्तरण होता है। तो नाभि ठीक नहीं है ऐसा तो हमने कहीं पे भी नहीं सुना। ब्रह्मस्थान को इनफैक्ट सबसे ज़्यादा महत्व ब्रह्मस्थान को देते हैं। सबसे फर्स्ट आता है ब्रह्मस्थान, उसके बाद आता है ईशान कोण, उसके बाद आता है अग्नि, फिर नैऋत्य, फिर वायव्य। तो ये एक पूरा उसका जो हम जो भी नोट्स लेते हैं किसी के घर पे जाके, सबसे पहले ब्रह्मस्थान देखते हैं कि ब्रह्मस्थान में इसने कुछ किया नहीं है ना। ब्रह्मस्थान में टॉयलेट आ गया, मतलब नाभि पे टॉयलेट आ गया, तो वो घर में हेल्थ की दिक्कत आने ही वाली है। अगर वहाँ पे इंडिया के ब्रह्मस्थान में मध्य प्रदेश में एग्जैक्टली हमारा जो ज्योतिर्लिंग है वो आता है महाकालेश्वर।
ब्रह्मस्थान पे क्या है?
अभी थोड़ा चेंज हुआ है, वो चाइना ने तो कुछ पार्ट हमारा ले लिया, तो बाकी यही चीज़ आती है, तो वो देखना पड़ेगा सर।
और अखंड भारत होगा तो?
<laughs> वो नहीं है मेरे पास मैप ग्रेड किया हुआ।
तो मतलब पहले से ही ये सब कुछ सोचा गया था कि सेंटर ऑफ इंडिया के अंदर आपको एक एनर्जी सोर्स बनाना था, तो आपने ज्योतिर्लिंग लगा दिया।
ज्योतिर्लिंग लगा नहीं दिया ना, वो तो खुद ही खुद ही आते हैं। ये ये जैसे हम बोलते हैं कि गणपति जी है, ठीक है, वो शिव और पार्वती के पुत्र है। शिव शिव के माता पिता कौन है नहीं पता, इतने पुराण भर दिए, इतने पुराण, शिव का पिता कौन है, विष्णु का पिता कौन है, या ब्रह्मा जी के पिता नहीं पता। तो इन सब चीज़ों में वो फिर वो अलग ही लेवल चला जाता है, तो इन सब चीज़ों में नहीं जाना चाहिए हमको।
तो अभी यहाँ पे एक क्रॉस क्वेश्चन निकल के आता है, क्या हम इंडिया को भी vastu ऑस्पिशियस बना सकते हैं? जैसे आपने बताया इस साइड पे वाटर है, तो क्या इंडिया का भी ट्रीटमेंट किया जा सकता है?
हाँ जी बिल्कुल, इंडिया का ट्रीटमेंट हो ही रहा है अभी। अभी आपने पढ़ा होगा कि छत्रपति शिवाजी महाराज की एक मूर्ति बन रही है महाराष्ट्र में। हम कैलाश मानसरोवर तक की उतनी ऊंची नहीं बना सकते, बट कहीं ना कहीं वो हमारे south west, west south west में हम वो मूर्ति, सबसे टॉलेस्ट मूर्ति ऑफ इंडिया वो बना रहे हैं, ठीक है। तो वो बनेगी तो हमारी जो स्टेबिलिटी है कंट्री की उसमें फ़र्क पड़ेगा। तो ऐसी ऐसे स्टेप्स करके हम इंडिया का vastu कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन नहीं मिल सकता, क्योंकि जो ऑलरेडी है वो है, वो हम चेंज नहीं कर सकते। वो हमारी अरेबियन सी है, उसको हम चेंज नहीं कर
तो टेप में लगा के काम नहीं होगा।
टेप लगाने से आई गेस हो जाए <laughs> तो मोदी जी को हम बोलेंगे कि टेप मार दो पूरा, वो कट कर दो उसको।
नहीं, जैसे अब हमारे बॉर्डर्स है, बॉर्डर्स के ऊपर जो रेलिंग्स बनी हुई है उसके कलर तो चेंज हो सकते हैं ना।
हाँ, कलर्स चेंज हो सकते हैं, बट कलर्स मैं आपको समझाता हूँ। सेवन स्टेप्स ऑफ रेमेडी है, ठीक है। जो कलर थेरेपी है वो लास्ट में आती है सेवन स्टेजेस में, क्योंकि वो इतना इफेक्टिव नहीं है, इफेक्टिव तरीका नहीं है, तो रंग फेड हो जाएगा, क्या करोगे, बार बार कलर करते फिरोगे। कोई भी रेमेडी करो तो ऐसी करो कि उसका परमानेंट सॉल्यूशन मिले। मैं टेप के खिलाफ नहीं हूँ कि टेप नहीं काम करती या करती है, मुझे नहीं पता, ठीक है, बट जो शास्त्र में दिया है मैं उसको फॉलो करूँगा कि भाई यहाँ पे ये मेटल मेटल की बात है, ये देवता की बात है, ये देवता को क्या पसंद है ये हमको दिया गया है। जैसे पूषा है तो पूषा में दिक्कत आ रही है तो पूषा का दे, पूषा देव को क्या पसंद है वो दिया हुआ है हमको। वरुण को क्या पसंद है, जय को क्या पसंद है, भल्लाट को क्या पसंद है, ये सारी चीज़ दी हुई है। और कोड लैंग्वेज में तो बहुत सारी कुछ दिया हुआ है हमारे में जिसको हमें डिकोड करना है, ठीक है। जैसे नाग और भुजग दोनों नाग है, खजाना कहाँ होता है, नाग ही, नाग देवता खजाने की रक्षा करते हैं, तो दो नाग के बीच में खजाना है, तो आप समझ लो N three N four N five आपका खजाना है, ट्रेजर वहीं पे है। हमने अभी तक नहीं देखा, हमने खाली उत्तर निधि संस्कृतम लिखा था, ठीक है, तो हमने बोल दिया कि मनी अपॉर्चुनिटीज है। कुबेर का काम क्या है? पैसा। भल्लाट का काम क्या है? अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करना। तो ये दिया हुआ है, हम डिकोड कर रहे हैं।
ठीक है, जो आपने बताया था ये जो एंट्रीज होती है, ये जो अलग अलग देव है, तो यहाँ पे हमको क्या करना है, हमको एंट्री बनानी है या उस जगह को बेटर करना है?
नहीं, उस जगह को बेटर करना है। उस जगह पे जैसे मैं आपको समझाऊं, पूषा हमको ठीक करना है तो पूषा की एक सिंपल सी रेमेडी है कि जि, जिन लोगों का भी पैसा फंसा हुआ है, मेहरबानी करके घर को ग्रेड करवाइए। अपने घर के एस टू में पूषा देव वहाँ पे आएंगे। एस टू में आपको एक गाय और उसका काफ, उसका दूध पीता हुआ ऐसा एक फोटो आप लगा देना व्यूअर्स के लिए, उसकी एटलीस्ट प्रिंट करा के लगा दो। अगर मैं तो चांदी की मूर्ति बोलता हूँ, वो रेडीली अवेलेबल 400-500 रुपये में मिल जाएगी किसी भी ज्वेलर्स के पास। वो मूर्ति ले लो या फिर ऐसी प्रिंट लगा के आप निकाल दो वहाँ पे, तो वो आपका पैसा जो फंसा हुआ है उसको रिकवरी का काम शुरू कर देगा। तो ऐसे सिंबल्स दिए हैं हमारे में।
तो हर एक लॉजिकली हर एक देवता के ऊपर ऑब्जेक्ट्स रखने होते हैं।
हाँ, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उसकी बलि बलिदान होते हैं, उसको क्या पसंद है कि उसको खीर का भोग चढ़ता है, उसको जैस्मिन ऑयल का चढ़ता है, तो ऐसे पूरा 45 का अलग अलग से दिया हुआ।
और एंट्री
एंट्री एंट्री का तो ट्रीटमेंट है ना सर।
भी एं, कौन सी बनानी चाहिए एंट्री?
एंट्री सारी मेन जो दिशा है वो सारी अच्छी है। उत्तर ले लो, पूर्व ले लो, यानी नॉर्थ ले लो, ईस्ट ले लो, साउथ ले लो, वेस्ट ले लो। तीसरा और चौथा पद, कोई भी एक वॉल है नॉर्थ की तो उसके 8 टुकड़े करने हैं, उसमें से थर्ड और फोर्थ जो आ रहा है वो सबसे बेस्ट है। 6 7 अवॉइड करना है, यानी कि कोनों की एंट्री। साउथ ईस्ट हो गया, ये अवॉइड करना है। साउथ ईस्ट की अगर किसी की एंट्री है तो घर में जो मेल संतान है उसको दिक्कतें रहेगी, रहेगी और रहेगी। और ऐसे हमारे बहुत सारे Case Studies है जिसमें जान की भी बात आ गई है, मतलब जान भी गई हुई है साउथ ईस्ट की एंट्री में, ई एट एस वन में।
तो आप vastu के रिगार्डिंग कुछ Case Studies बताना चाहोगे जो आपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स का कुछ किया हो?
हाँ, जैसे मैं बता सकता हूँ, एक बहुत ही बड़े एक्टर है, मैं नाम नहीं लूँगा पॉडकास्ट पे, उनका वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में उनका बेडरूम था। वो तीन साढ़े तीन साल से उसी कमरे में सो रहे थे और उनको कैंसर डिटेक्ट हुआ, लंग्स कैंसर था। ये चीज़ हमने पहले भी बोली हुई थी उनको, वो बोले रेमेडी करो, रेमेडी कुछ है ही नहीं। जैसे मैंने आपको बताया कि remedies मैन मेड है, अगर कोई भी एक रेमेडी कहीं पे भी दिखा दे इतने ग्रंथ में, जो मुख्य सात आठ ग्रंथ माने जाते हैं vastu के, ठीक है। सबसे पहले vastu नाम का कोई शास्त्र नहीं है, आप भूल जाओ। आयुर्वेद नाम का वेद नहीं है। द ग्रंथ इज चरक संहिता, जहाँ से आयुर्वेद के नियम लिए गए हैं। वैसे ही सात आठ ग्रंथ में से vastu के रिलेटेड नियम लिए गए हैं, जिसको मिला के ये वास्तुशास्त्र शब्द आया। बाकी हमको घर में घर में रहना है तो हमारे लिए विश्वकर्मा प्रकाश है, हमारे लिए मनुष्यालय चंद्रिका है। जैसे हमको कोई नगर बसाना है तो हमारे लिए मईमतम है, सम्रांगन सूत्रधार है। तो वैसे अगर शहर बसाना है, अगर राज दरबार बसाना है तो राजवल्लभ है। तो ऐसे अलग अलग ग्रंथ दिए गए हैं, सब में बेस सेम ही है। आठ दिशाएं, सोलह दिशाएं, सोलह दिशाएं नहीं बोली गई है। वहाँ पे एक मंत्र, सुंदर सा मंत्र दिया गया है, अग्नि पूर्व मध्य, आग्नेय पूर्व और मध्य। वहां पे ऐसा नहीं बोला ईस्ट साउथ ईस्ट। दधि मंथन मंदिरम, दही बनाने की जगह है वो, यानी चर्निंग की जगह है, ठीक है। याम्य नैऋत्य और मध्य पुरुष त्याग मंदिरम, यम यानी साउथ, नैऋत्य यानी साउथ वेस्ट, पुरुष त्याग मानी मेरा मल्ल त्याग यानी टॉयलेट करने की जगह। तो साउथ और साउथ वेस्ट के बीच में आप वो बना सकते हैं। फिर बोला गया है पश्चिम अनिल और मध्य, पश्चिम यानी वेस्ट हो गया, अनिल मेरा नॉर्थ वेस्ट का दूसरा नाम अनिल हो गया, ठीक है। पश्चिम अनिल और मध्य रोदनाथ गृहम, रोदनाथ यानी रोने की जगह है, तो रोने की जगह यानी डिप्रेशन, लो मूड्स की जगह है। ऐसे सोलह दिशाएं दी गई है ग्रंथ में, सीधा सीधा नहीं बोल दिया कि ये चार मुख्य दिशा है, चार कोने और ये आठ दिशा है। वो हमने निकाली, हमने यानी हमारे गुरुदेव गुरुजन जितने भी है उन सब ने निकाला, उसको नाम दिया एक। वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में उनका बेडरूम था, वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में हमने बताया कि कोई रेमेडी नहीं है। वो बोले घर तो मैं अभी चेंज नहीं कर सकता। मैं बोला सर करना पड़ेगा। बोले नहीं कर सकता। तो बात हो गई, एक डेढ़ साल दो साल निकल गया और कैंसर डिटेक्ट हुआ। फिर हमने उनको घर चेंज करवाया पूरा। बोले कोई रेमेडी नहीं है, बोला कोई रेमेडी नहीं है। बोले मेरा छः महीने का इजारी का पैसा जाएगा। इजारी दुबई में, he stays in Dubai, mostly stays in Dubai and Mumbai both. तो बोले छः महीने का मेरा पैसा जाएगा। बोले जाने दो, घर चेंज करो, क्योंकि साउथ वेस्ट की एंट्री थी, डब्ल्यू एन डब्ल्यू में बेडरूम था, नॉर्थ ईस्ट में किचन था, तो हेल्थ की दिक्कतें आने वाली थी। और जो भी उसका जो मेन बर्नर था वो दिति के पद में था। अगर शिखी के शिखी के पद में हो फिर भी एक बार चल जाता, बट दिति के पद में था तो वो दिक्कत देने वाला था, रेस्पिरेटरी डिसीज देने वाला था, ये सब पूरा हमको पता था। घर चेंज करवाया, अच्छी एंट्री वाला घर लिया, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में उनका बेडरूम बनवाया, टेम्पररी बेस में जो छोटा रूम था, वो बोले इतने छोटे रूम में रहना, बोला रहो ना भाई, कैंसर है समझो। बोले ठीक है आप बोलते हो तो करता हूँ। नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के बेडरूम में रहे, ठीक है, और कैंसर निकल गया।
तो अभी आप Case Studies की बात कर रहे थे, तो थोड़ी Case Studies बता दो।
ऐसे ही एक एग्जांपल हम दे सकते हैं, एक अच्छी गुटखा फैमिली है, आ, इंडिया के, अच्छा नाम है। उनके घर में उन, जो लड़का था उसकी शादी नहीं हो रही थी, तो हमने सीधे सीधा प्लॉट देखा, प्लॉट में देखा कि साउथ वेस्ट रिलेशनशिप, यानी सबसे पहले साउथ वेस्ट में जाना है, तो साउथ वेस्ट में देखा, साउथ वेस्ट बहुत ही एक्सटेंडेड था, साउथ वेस्ट में खड्डा किया हुआ था, स्विमिंग पूल बनाया था। तो साउथ वेस्ट अभी हमने पहले भी देखा, साउथ वेस्ट ऊंचा होना चाहिए, ठीक है, वो सबसे हाइटेड होना चाहिए। तो वहाँ पे खड्डा था, ऊपर से पानी था और वो भी एक्सटेंडेड पार्ट में, तो रिलेशनशिप की दिक्कत आने वाली थी। लड़की का डिवोर्स हो चुका था, लड़के की शादी नहीं हो रही थी, तो दोनों की डिवोर्स की बात आई। अच्छा, लड़की के डिवोर्स कैसे होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। जब भी हम किसी घर में फीमेल की शादी देखते हैं तो हमको नॉर्थ ईस्ट पकड़ना है सबसे पहले। अगर लड़की के मायके में उसका कमरा नॉर्थ ईस्ट में है तो वो शादी नहीं होने देगा। अगर गलती से या इतने अच्छे योग बन रहे थे शादी के और शादी हो भी गई तो भी वो डिवोर्स को लीड करेगा। और लड़के का अगर देख रहे हो तो सीधा साउथ वेस्ट पकड़ना है। साउथ वेस्ट अगर कट है, एक्सटेंडेड है, खड्डा है, पानी है और खड्डे में पानी है, तो इनके तो चार में से तीन चीज़ हो रही थी, तो लड़के की शादी नहीं हो रही थी। हमने वो स्विमिंग पूल भरवाया, तो बोले यार इतना पैसा खर्चा है, ये मोज़ेक डाला है, ये डाला है। बोला भाई निकालो प्लीज़। निकाला उन्होंने, खड्डा भर दिया, हमने वहाँ पे धातु अध्याय करवाया, वहाँ पे दो सौ किलो लेड डलवाया, आयरन डलवाया, उसको थोड़ा हाइटेड एक रॉड खड़ा करवाया ब्रास का, ब्रास है ना साउथ वेस्ट का एलिमेंट, तो ब्रास का एक रॉड घर से ऊंचा करवाया और within four to five months शादी हो गई। एक तीसरा केस है, एक इंडस्ट्रियलिस्ट है, बहुत अच्छे, आधे लोग जानते होंगे शायद से, उनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही थी कि बेटे की वाइफ की प्रेगनेंसी में दिक्कत थी, तो सीधा सीधा हमको क्लिक कर दिया, साउथ ईस्ट देखना है, साउथ साउथ ईस्ट देखना है और एन एन डब्ल्यू देखना है। एन एन डब्ल्यू सेक्सुअलिटी का दिशा है, ठीक है, जो सेक्सुअलिटी सबसे पहले जो फर्स्ट चीज़ है वो एन एन डब्ल्यू से होती है। उसके बाद जो बी डेवलप होता है, जो सेल या जो जो भी बोलते हैं उसको, ठीक है, हाँ फिटस, फिटस डेवलप होता है साउथ साउथ ईस्ट से।
फीटस।
तो हमने देखा एन एन डब्ल्यू में टॉयलेट, वो बंदा सो रहा है नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट में या नॉर्थ ईस्ट में ऐसे ही लोग सो सकते हैं जो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है, यानी पंद्रह साल से छोटे बच्चे या फिर पचपन साल से बड़े बुजुर्ग। ये जनरल एज है, कोई बोलेगा मैं साठ साल का हूँ, आई एम सेक्सुअली एक्टिव, वैसा मत करना प्लीज़।
तो जनरल जो एज है, पंद्रह साल से छोटे बच्चे, पचपन साल से बड़े बुजुर्ग, जो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है, वो ही लोग नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट में सो सकते हैं, क्योंकि वो आपकी जो स्पर्म बनाने की एबिलिटी है उसको कम कर देगा, वो धीरे प्रोसेस को स्लो कर देगा। तो नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में सो रहा है, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में टॉयलेट है, साउथ साउथ ईस्ट में टॉयलेट है। बीस हज़ार का रुपए का उपाय किया और वो प्रेगनेंसी रह गई। उसकी थर्ड बर्थडे में लास्ट मंथ ही हमको बुलाया था बर्थडे पार्टी में, हम जाके आए तो बहुत ही बढ़िया हो गया वो। और एक लास्ट Case Study आपको बताता हूँ कि एक बहुत ही फेमस यूट्यूबर है, शायद से सब जानते होंगे क्योंकि ये सर्किट में तो बहुत फेमस है। उनको अपनी करंट जगह छोड़नी थी, ठीक है, करंट जगह में उनको दिक्कतें आ रही थी कि नया कुछ डेवलप नहीं कर पा रहे थे वो, तो वो करंट जगह छोड़ के उन्होंने पूरा शहर ही चेंज कर दिया और जो शहर में मकान लिया वो पूरा नए शहर में मकान लिया, वो sixty to sixty five percent vastu auspicious लिया। और वहाँ पे शिफ्ट होने के मतलब वो ट्राई कब से कर रहे थे बट नहीं हो पा रहा था, प्रोडक्ट लॉन्च नहीं हो पा रहा था, डेवलप नहीं हो पा रहा था। वहाँ पे शिफ्ट होने के आ, एक या डेढ़ महीने में ही अभी he is launching his own product. तो वो पूरा vastu के हिसाब से किया हमने, वो sixty five percent vastu auspicious था, थर्टी फाइव परसेंट हमने जो भी स्पेस एलिमेंटल टेक्निक है, ठीक है, स्पेस सर्जरी करते हैं हम, या फिर कुछ कलर थेरेपी से या अरोमा से, उससे सॉल्व करके ये चीज़ हमने की, तो ये अच्छा हो गया।
तो सबसे पहले थैंक यू, बहुत मज़ा आया, बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखने को मिली और मेरे को अपनी एंट्री अब समझ में आ रही है। मैं बेसिकली जो भी हमारे साथ आता है मैं सबसे ही पूछता हूँ, भाई मेरी एंट्री ख़राब है, मेरे को बताओ क्यों रिजल्ट ख़राब नहीं आ रहे हैं। तो सब आके अलग अलग चीज़ें मेरे को बता के जाते हैं, तो मुझे पता लगता है। आपने एक नया तरीका बताया कि मेरी एंट्री इस साइड से भी खुली हुई है, इसलिए भी मेरे लिए लेकिन
नॉर्थ और ईस्ट सबसे खुला सबसे बेस्ट है, उसके ऊपर का कोई vastu नहीं है। नॉर्थ ईस्ट खुला हुआ है वो सबसे बेस्ट है, इस बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता। और अगेन ये आपके देवता मैंने आपको समझाया, गंधर्व देव है जो गॉड है परफॉर्मिंग आर्ट्स के, आप भी परफॉर्म कर रहे हैं तो वो भी आपको हेल्पफुल दे रहे हैं।
ठीक, thank you, thank you once again. तो इसी के साथ में आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।